नव निधी पाने का मार्ग तो हमने बृष्टित पूर्वक कथा में बताया है नव निधिया हनमायन जी की कृपासे ही पाई जा सकती है पहला तो शुत्र दोनों का एक बात समझो चौपाई पढ़ेंगे तो आप अर्थ समझेंगे अश्ट सिध्धि नव निधि के दाता दाता हनमायन जी के पास ये सिध्धियां है नहीं इसके बो दाता है देने की छमता है तो तुम हनमायन जी को पाजाओगे तो सब कुछ पाजाओगे अलग अलग पाने की कोशिस करोगे तो बहुत बुरी दुर्दसा होगी भाई अलग अलग पाने का धे का मतलब यह है तराजू पर मेढ़कों को तॉलना मेढ़क तराजू पर इखटे कभी रहते ने तो एक-एक सिध्धी प्राप्त करने के लिए अगर हम प्रत्न करेंगे तो एक आद दो तो प्राप्त कर जाएंगे सब नहीं तब तक एकाज छूट जाएगे और तब तक जीवन ही छूट जाएगा इसलिए अश्टि सिध्धि नवनिधी को पाने का सरवोत्तम उत्रष्ट उपाए है हनमान जी को पालीजिये देखो जो तुमको चाहेगा वो फिर तुमसे कुछ नहीं चाहेगा